आपके बच्चे भी अगर मटर नहीं खाते तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें तो आपके बच्चे भर भर के मटर के खाएँगे। तो ये रेसिपी आपके लिए तो स्टार्ट करते हैं नई रेसिपी। यहाँ हमने एक कटोरी मटर लिया है, ये हमने छील कर अच्छे से धोकर ले लिया है। तो अब हम इसे लेंगे मिक्सी के जार में डाल देंगे और साथ में डाल देंगे एक छोटा टुकड़ा अदरक का, जिसको हम दो टुकड़ों में काट के डालेंगे। साथ में लेंगे दो हरी मिर्ची, उनको भी डाल देंगे और इसको थोड़ा सा दरदरा पीस लेंगे। इसको ज़्यादा महीन पेस्ट नहीं बनाना, हल्का सा दरदरा होगा। ये देखिए, इस तरह का हम पेस्ट बनाकर इसको तैयार कर लेंगे। अब हम इसको एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे सारे पेस्ट को। यहाँ हमने सारे पेस्ट को निकाल लिया। अब कुछ मसाले डालेंगे तो हम डाल रहे हैं चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, चौथाई से भी कम हल्दी पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर और चौथाई चम्मच से भी कम गरम मसाला पाउडर डाल रहे हैं। इसमें आप चाहे तो अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। इन सबको डालकर मिक्स कर देंगे। यहाँ मैंने तीन चम्मच बेसन भी डाला था बाइंडिंग के लिए, जो मैं दिखा नहीं पाई, तो आप भी इसमें तीन चम्मच बेसन डाल देना। और मिक्स करके साइड में रखते हैं। अब सब्ज़ी बना लेते हैं। यहाँ मैंने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में मैंने डाला है एक बड़ा चम्मच तेल। तेल हमारा गर्म हो गया तो हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग। जब जीरा भुन जाएगा तो हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज को बिल्कुल बारीक बारीक काट कर और इसको भून लेंगे सुनहरी होने तक। ये हमारी प्याज भुन गई है तो हम डाल देंगे इसमें एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और एक लहसुन अदरक के पेस्ट को भी एक मिनट के लिए हम भून लेंगे। यहाँ हमारा लहसुन अदरक का भी पेस्ट भुन गया है तो अब डाल देंगे अपने मसाले इसमें। तो हम यहाँ डाल रहे हैं एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच ही लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं। मिर्ची आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं और स्वाद अनुसार नमक डाल रहे हैं। अब इन मसालों को हम तेल के साथ एक मिनट के लिए भून लेंगे। यहाँ हमने मसालों को भून लिया है तो यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को पीस के डाल, पीस लिया था मिक्सी के जार में और अपने मसाले में इनको डाल देंगे और अब इनको भून लेंगे। मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डालकर हम पानी डाल देंगे अपने मसाले में, जिससे मसाले हमारे अच्छे से भुन सके। इस समय गैस की फ्लेम को थोड़ा सा कम, बिल्कुल कम कर देंगे और थोड़ा पानी और डाल देंगे। अब हम ये इस पर रखेंगे, जो दूध पे ढकते हैं जाली, उसको ढक देंगे और अपने पेस्ट को लेंगे, जिसमें हमने अभी तक नमक नहीं डाला था, उसको हम लास्ट में डालेंगे, क्योंकि अगर पहले डालेंगे तो ये पानी छोड़ देता। तो हम नमक को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और छोटी छोटी सी इसकी बड़ियाँ तोड़ लेंगे और उसको अपनी जाली पे रखते जाएँगे। इसको ज़्यादा मोटा नहीं बनाएँगे छोटा छोटा सा ही बनाकर, चपटा सा बनाकर रख देंगे, जिससे कि आसानी से सीख सके। इसी तरह से छोटी छोटी हम बढ़िया तोड़कर अपनी जाली पे रख देंगे, जो ये भाप में पकेगा। आप चाहे तो इसको अलग से भी भाप में पका सकते हैं, पर मैंने इसी में पका ली जो फटाफट बन भी गई। ये मैंने सारी बढ़िया को तोड़ दिया है और हम अब इसे ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए और गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर देंगे। आप इन्हें चेक कर लें पाँच से छः मिनट बाद, उसके बाद ही इनको हटाएँ। यहाँ मेरी बड़ियों को पकते हुए सात मिनट हो गए थे तो हम इसको चेक कर रहे हैं। तो ये अच्छे से देखिए पक गई हैं। तो अब हम इस जालू को हटा देंगे। सावधानी पूर्वक बिल्कुल आसानी से हट जाएगी और ये जो बढ़िया बनी है वो भी हट जाएँगी। यहाँ हमारा मसाला भी देखिए कितना अच्छा पक गया है, तेल भी अलग हो गया है और बिल्कुल भी ये तली में नहीं लगा है। अब हम इसमें जितनी हमें ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से हम पानी डाल देंगे। यहाँ मैंने सिर्फ आधा गिलास पानी डाला है। अब हम इसको पानी को भी पहले पका लेंगे। आप ध्यान रखें पानी जब डालें तो इस हिसाब से डालें कि जब हम अपनी बड़ियों को डालेंगे तो थोड़ा पानी सूख भी जाता है। तो यहाँ मैंने ढककर पानी को एक उबाल ले लिया है। यहाँ पानी हमारे अच्छे से उबल रहा है। तो अब जो हमने बढ़िया मटर की बना के रखी है उनको हम डाल देंगे। सारी बड़ियों को इसी तरह से डाल देंगे। फिर हम इसको एक दो मिनट के लिए पका लेंगे। ये पहले से पकी हुई है, सिर्फ अब हमें इसे मसाले में पकाना है जिससे मसाले का सारा फ्लेवर इन बड़ियों में आ जाए। यहाँ मैंने सारी बड़ियों को डाल दिया है। अब हल्के हाथ से इनको मिला लेंगे। ये सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। अब हम इसे ढक देंगे दो तीन मिनट के लिए। ये देखिए यहाँ हमारी सब्जी को पकते हुए पाँच मिनट हो गए तो, तो हमने ढक्कन हटा दिया और गैस के बंद कर दिया और ऊपर से डाल देंगे हरा धनिया और चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये हमारी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। आप भी अगर आपके बच्चे मटर नहीं खाते तो आप अपने बच्चों को मटर ज़रूर खिलाएं। ये हमारी सब्जी रेडी हो गई तो अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी और मसालेदार ये हमारी सब्जी तैयार है।